हेलो एवरीवन, अभी कुछ समय पहले हम लोगों ने एक चर्चा किया था कि राज्य लोक सेवा आयोग यानी कि उत्तर प्रदेश राज्य लोक सेवा आयोग ने राज्य सरकार को एक प्रस्ताव भेजा है जिसमें ऑप्शनल विषय को हटाए जाने के संदर्भ में प्रस्ताव भेजा है। इसी प्रस्ताव पर आज एक मीटिंग होनी है जिस पर राज्य सरकार निर्णय लेगा। लेकिन ऑप्शनल सब्जेक्ट को हटाए जाने के पश्चात क्या विषय जोड़े जाने हैं, इसके संदर्भ में हमें कुछ जानकारी प्राप्त हुई है, उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। देखिए, ऑप्शनल सब्जेक्ट हटाए जाने के पश्चात दो सब्जेक्ट, दो विषय नए जोड़े जाने के संदर्भ में राज्य यूपीपीएससी ने निर्णय लिया है। इसी के बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। देखिए, बाकी सब जो सब्जेक्ट हैं वो वैसे ही रहेंगे, जैसे हिंदी का पेपर, निबंध का paper, GS paper one, GS paper two, GS paper three और जीएस पेपर फोर। ये सभी पेपर पहले भी एग्जाम जो अपना सिलेबस था उसमें शामिल था। अभी दो नए सब्जेक्ट यानी कि दो नए पेपर जोड़े जाने का प्रस्ताव रखा गया है। इसमें है जीएस पेपर फाइव और जीएस पेपर सिक्स, ठीक है। तो ऑप्शनल को हटाकर यानी कि हमारा वैकल्पिक विषय है उसको हटाकर दो नए सब्जेक्ट, दो नए पेपर जोड़े जाने के संदर्भ में प्रस्ताव दिया गया है। देखिए दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दो नए पेपर जोड़े जाने के संदर्भ में प्रस्तावी प्रस्ताव दिया गया है, ठीक है। ऑप्शनल यानी कि वैकल्पिक विषय अब हटाए जाने हैं, ठीक है, वैकल्पिक विषय हटाए जाने हैं और नए दो पेपर जोड़े जाने हैं ऑप्शनल के। ये दो पेपर होंगे जीएस पेपर फाइव और जीएस पेपर सिक्स। इसमें क्या सिलेबस होगा इसके संदर्भ में कोई भी चर्चा नहीं किया गया है, कोई भी बारे में इसके बारे में नहीं बताया गया है, कोई भी जानकारी इस प्रस्ताव में नहीं दी गई है। और ये जो हमको ये जो नोट मिला है ये भी ओरिजिनल है कि नहीं है इसके संदर्भ में हमें भी कोई एग्जैक्ट जानकारी नहीं है, किंतु ये हम मान के चल रहे हैं कि ये ओरिजिनली ये होना है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उक्त प्रस्तावित परीक्षा योजना वर्ष 2023, ठीक है, 2023 की परीक्षा से लागू होगी, यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये 2023 के परीक्षा से लागू होने के बारे में भी बताया गया है। तो ये एक ये हो सकता है कि दो नए पेपर जोड़े जाएं और ऑप्शनल सब्जेक्ट हटाया जाए, और ये दो नए पेपर हैं उसके उसका क्या सिलेबस होगा, उसमें क्या विषय जोड़े जाएंगे, इसके संदर्भ में अभी तक कोई जानकारी प्राप्त नहीं हुई है। जैसे ही हमको कोई भी जानकारी प्राप्त होगी हम उससे आप लोगों को अवश्य अवश्य ही अवगत कराएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।